Kali Linux Kal Bhairo 20 22.2 का लेटेस्ट वर्जन रिलीज़ हो चुका है। इस वीडियो में हम Kali Linux के लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। ये देखिए, यहाँ पर जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम अभी रनिंग पर है, ये Kali Linux का लेटेस्ट वर्जन है। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी ओ एस रिलीज़ इन्फॉर्मेशन दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मैं अपना टर्मिनल ओपन करता हूँ। जैसे कि हमने इसमें जो सेटअप, जो चेंजेस करने चाहिए थे वो हमने कर लिए हैं, अपने अकॉर्डिंग हमने इसे बिल्ड कर लिया है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको इसकी ओ एस रिलीज इन्फॉर्मेशन दिखा देता हूँ। ये देखिए, Kali Linux 20 22.2, यानी कि ये जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है अभी लेटेस्ट वर्जन पर चल रहा है। तो सबसे पहले अब हम बात करते हैं इसमें क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। तो पहले की तरह इसमें इसके जीनोम में चेंजेस किए गए हैं, इसके केडीई में चेंजेस किए गए हैं और थोड़ा इसमें हॉलीवुड की एक्टिविटी शामिल की गई है। पहले मैं बात जीनोम की करता हूँ। जीनोम में क्या चेंजेस किए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्चुअली दो थीम है, एक डार्क थीम है, एक लाइट वेट थीम है। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ, यहाँ पर सबसे पहला क्या चेंजेस किया गया है, जैसे कि इसके डैश टू डॉक का एक्सटेंशन जो है चेंज किया गया है। उसके बाद इसको थोड़ा सा मॉडर्न लुक देने की कोशिश किया गया है। जैसे मैं आपको यहाँ पर अगर दिखाता हूँ, जैसे कि आप हमारा कर्सर देख रहे हैं, जैसे कि सपोज मैं इस वाईफाई पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए थोड़ा सा यहाँ से आप देख सकते हैं इसका लाइक सर्कल आप देख सकते हैं, थोड़ा हल्का सा इसे लाइक सर्कल में किया गया है। तो ये थोड़ा सा चेंजेस किया गया है इसमें। तो बात अब हम दूसरे चेंजेस की करते हैं। दूसरे चेंजेस में इसमें लाइक बिल्ट इन स्क्रीनशॉट के फीचर्स को इंक्लूड किया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आप विंडो का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और फुल स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे कि ये देखिए, ये जो पेज है एक्चुअली आप अगर इसका लाइक विंडो का केवल स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप आल्ट पीटीआर स्क्रीन पर क्लिक करें। जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, जैसे कि आल्ट फिर उसके बाद पीटीआर, तो ये देखिए ये पूरे हमारे इस पूरे विंडो का स्क्रीनशॉट ले लिया। लेकिन मैं यहाँ से सेव नहीं करना चाहता हूँ कि अगर मैं इसे सेव करता हूँ तो ये पिक्चर्स के स्क्रीनशॉट फोल्डर में जाकर स्टोर हो जाएगा। तो सबसे पहले अब हम यहाँ पर दूसरा बात करते हैं, ये फुल स्क्रीनशॉट का है। तो आप यहाँ फुल स्क्रीनशॉट पर आप जहाँ पर चाहे तहाँ पर इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके ले सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, तो इसके लिए आपको shift plus P, like P T R screen इसको प्रेस, प्रेस करना पड़ेगा। तो जैसे कि अब अगर हम यहाँ इतना स्क्रीनशॉट चाहते हैं तो यहाँ पर हम जितना सेलेक्ट करेंगे यहाँ वहाँ तक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये देखिए, तो ये कमाल का फीचर है। एक्चुअली इसे बिल्ट इन स्क्रीनशॉट को इसमें इंक्लूड किया गया है, जो काफ़ी अच्छा इसे बना रहा है लुक को। फिर उसके बाद इसके K D E Plasma 5.24, actually Plasma GNOME हमेशा Kali Linux में चेंजेस होते रहते हैं।
जैसे कि इसमें इनका कहना है कि ये थोड़ा सा लाइक इससे एक्चुअली यहाँ पर ये काफ़ी अच्छा इसे स्मूथ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। उसके बाद जो अगला चेंजेस है अदर डेस्कटॉप इन्हेंसमेंट एक्चुअली इसमें क्या है एक्सएफसी ट्विक्स में क्या चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने डिसेबल कर दिया है मदरबोर्ड बीप को। एक्चुअली जैसे मैं बात करता हूँ, यहाँ पे जो नॉइस आता था, जैसे कि अगर आप Kali Linux को शट डाउन करते थे तो इस वाले कर्सर पर जब भी आप क्लिक करते थे तो ये देखिए हमारे पास कोई बीप नहीं आया, एक साउंड सी आती थी, बीप सी आती थी जिसे हम कह, कह सकते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने इसे रिमूव कर दिया है। लाइक एक्चुअली यहाँ पर जो दूसरा है, इसमें कुछ डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर को लाइक वो किया गया है फॉर मल्टी मॉनिटर। फिर उसके बाद माउस पॉइंटर को फिक्स किया गया है, जैसे कि आप हमारा माउस पॉइंटर देख सकते हैं। एक्चुअली थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हुआ है माउस पॉइंटर में, जैसे कि आप हमारा माउस पॉइंटर देख सकते हैं, आप थोड़ा लाइक पहले की अपेक्षा काफ़ी बेटर लग रहा है इस बार माउस। और उसके बाद इसके पैनल लेआउट में ये आर्म डिवाइसेस के लिए है, इसका लेआउट आप देख सकते हैं, ये देखिए। उसके बाद थोड़ा चेंजेस ऐप आइकॉन में किया गया है। ऐप आइकॉन जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ एन मैप, ये देखिए थोड़ा सा हमें डार्क सा लग रहा है, आप देख सकते हैं। उसके बाद फफ फजिंग का टूल है ये, काफ़ी लाइक इसके आइकॉन में चेंजेस किया गया है। तो इनका कहना है कि ये जो है Nmap, ffuf and E D B debugger, इन सब में थोड़ा सा इसके आइकॉन में चेंजेस किया गया है। एंड uh, आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने लाइक पहले का क्या स्क्रीनशॉट था एंड अब का क्या है, आप देख सकते हैं फफ, जैसे कि मैंने अभी दिखाया फफ में चेंजेस किया गया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या क्या कौन कौन से आइकॉन को चेंजेस किया गया है। उसके बाद ये है automated copy of missing configurations, इसमें लाइक थोड़ा सा चेंजेस किया गया है, जैसे कि होम डायरेक्टरी यहाँ पर दिखा रहा है आपको, यहाँ पे virtual box share folder support, virtual box के लिए भी थोड़ा सा चेंजेस किया गया है। एक्चुअली कोई खास चेंजेस नहीं है, थोड़ा यहाँ पर जो ऊपर के कुछ चेंजेस थे वो काफ़ी अच्छे चेंजेस थे, जैसे कि स्क्रीनशॉट का ये फीचर काफ़ी कमाल का फीचर है। एंड यहाँ पर थोड़ा और चेंजेस है कि ट्विक्स फॉर टर्मिनल, ये ये चेंजेस क्या है हम इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। एक्चुअली जैसे अगर हम पाइथन का वेब एप्लीकेशन लाइक बनाते हैं, जैसे कि हम पाइथन के लिए कोई भी वेबसाइट बनाते हैं, तो उसके लिए हमें एक वर्चुअल इन्वायरमेंट एक्टिवेट करना पड़ता था पाइथन के लिए। तो यहाँ पर क्या है कि इन्होंने जो है पाइथन थ्री में इन्होंने वर्चुअल इन्वायरमेंट को like build in by default कर दिया है। तो ये कमाल का फीचर है एक्चुअली। अब हमको पाइथन थ्री का वर्चुअल इन्वायरमेंट इंस्टॉल करना नहीं पड़ेगा, पहले हमें इंस्टॉल करना पड़ता था, उसके बाद हमें डॉट पाई या main dot py server dot py को हम एग्जीक्यूट करा पाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब, अब डायरेक्टली हम इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड जो दूसरा है वो कमाल का चेंजेस ये है कि यहाँ पर जो जिप टू जॉन है, seven Z to John, actually P D F to John है। पहले हमको इसको लाइक इसकी फोल्डर में जाकर लाइक ओपन करना पड़ता था। जैसे कि जॉन को ओपन करना है तो C D user share John में जाते थे, फिर वहाँ से हम ओपन करते थे। लेकिन अब हम इसे डायरेक्टली अपने टर्मिनल पर नेम के द्वारा ओपन कर सकते हैं। ये कमाल का फीचर है। एक्चुअली हमने कई बार ऐसा किया है कि हम उसके बेस फोल्डर में जाते थे, तो ये थोड़ा चेंजेस किए गए। एंड यहाँ पर काली की जो अच्छी चेंजेस हमें लगी है ये वर्ड लिस्ट पर है। वर्ड लिस्ट में इसे थोड़ा चेंजेस किए गए हैं। Actually Windows resources, power exploit, इसमें भी थोड़ा चेंजेस किया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये चेंजेस हमारे लिए बेटर हैं, क्योंकि इथिकल हैकर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है वर्ड लिस्ट। कैसी भी वर्ड लिस्ट है, उसका इन्वायरमेंट कैसा है, zip to John, screen shot, ये सब थोड़ा चेंजेस अच्छे लगे हैं। उसके बाद हॉलीवुड को एक्टिवेट किया गया है। हॉलीवुड में जैसे कि screen saver, April fools, actually ये वो होता है जैसे कि हैकर का एक टर्मिनल होता है, कोई चीज़ बार बार चलता रहता है, तो यहाँ पर कुछ हॉलीवुड का लुक देने की कोशिश किया गया है। अगर आप उसे इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर काली स्क्रीन सेवर इस कमांड को लाइक यहाँ से कॉपी करके इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड यहाँ पर मैं एक चेंजेस के बारे में और बात करना चाहता हूँ। जैसे कि सपोज मान लीजिए हम अपने टर्मिनल पर चलते हैं, जैसे कि सपोज मेरा कोई टूल इंस्टॉल नहीं है एंड वो टूल काली की रिपो में है, तो जैसे मैं बात करता हूँ यहाँ पे जैसे जीनोम ट्विक्स, जैसे कि मान लीजिए ये हमारा इंस्टॉल नहीं है, तो यहाँ पर जैसे हम हिट इंटर करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर सबसे खास बात आपको क्या देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जीनोम ट्विक्स जो है अभी हमारे इस लाइक सिस्टम में इंस्टॉल नहीं है, बट आप ये देखिए यहाँ पर ये by default apt get install like apt install GNOME Tweaks को ये कमांड ऑटोमेटिकली ही टाइप कर दिया। एंड ये देखिए यहाँ पर लिखा है do you want to install, यदि हम यस करेंगे तो ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा हमें चेंजेस लगा है। एंड uh, आप सिंपली जो है इसे लाइक uh, जैसे कि मैं यहाँ पर इसे कॉपी करता हूँ, फिर उसके बाद मैं यहाँ पर इसे पेस्ट करता हूँ, क्योंकि मेरे पास इंटरनेट अभी है नहीं, तो ये देखिए कमांड not found आ रहा है। लेकिन जो इसके बिल्ट इन रिपो में है वो एक्चुअली आपको यही दिखाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर सूडो एंड फिर उसके बाद एप्ट गेट इंस्टॉल, फिर आपको जो भी इंस्टॉल करना है यहाँ पर आप सिंपली इस कमांड को कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट करके इंस्टॉल कर सकते हैं। हॉलीवुड एक्टिविटी को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, फिर उसके बाद इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो जैसे ही एक्टिवेट करेंगे तो आपको इसकी एक्टिविटी कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी। आप देख सकते हैं हॉलीवुड की एक्टिविटी कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर। फिर उसके बाद यहाँ पर लाइक काली यहाँ पर कुछ विंडोज़ एंड मैक ओएस के लिए है। फिर उसके बाद यहाँ पर विन की थ्री पॉइंट वन, इसमें क्या चेंजेस है एक्चुअली, जैसे कि पहले हाँ, हमें क्या होता है कि जैसे कि अगर हम कोई भी जी you I application open करते हैं तो हम सूडो के थ्रू अब हम ग्राफिक्स में ओपन कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा चेंजेस है। कुछ नए टूल को भी इम्प्लीमेंट किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्रूट शार्क है, ईविल विन आर्यम है। फिर उसके बाद H T T P X है, कुछ टूल है। एक्चुअली आप इन इन सबको as a apt get install की मदद से सीधे इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर उसके बाद काली नेट हैंटर में अपडेट किया गया है। ये एक्चुअली मोबाइल एंड वॉचेस के लिए है। तो फ़िलहाल हमारे लिए जो अपडेट था हमने आपको दिखा दिया है। ये देखिए काली ट्विक्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, इम्प्रूवमेंट कर दिया गया है। फिर उसके बाद अगर आपको इसको डाउनलोड करना है तो आप सिंपली यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, या इसका लिंक मैं आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको इंस्टॉल करना है तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया है एंड उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसकी मदद से आप ईजिली Kali Linux को इंस्टॉल कर सकते हैं। यदि आप यहीं से इंस्टॉल करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इस कमांड को एज अ कॉपी कर लीजिए। फिर उसके बाद इस कमांड को जैसे ही यहाँ से कॉपी करिए, फिर उसके बाद आप यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। वेट, यहाँ पर आप पेस्ट कर दीजिए। ये देखिए, अब यहाँ पे पेस्ट करने के बाद जस्ट हिट एंटर कर दीजिए। ये आपका जो है पूरी तरह काली को अपडेट कर देगा। फिलहाल मैंने इसे अपग्रेड नहीं किया है, मैंने डायरेक्ट इसके आईएसओ को डाउनलोड किया है, फिर उसके बाद उसे डीडी इमेज में कन्वर्ट किया है, फिर उसके बाद इंस्टॉल किया है। तो अगर आपको नहीं पता कैसे इंस्टॉल करते हैं तो उसके लिए मैंने भी एक वीडियो बनाया है, तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक see you soon, good bye.